आप देख रहे हैं समाचार_एजेंसी_ऑफ_इंडिया में साई_न्यूज।
नमस्कार दोस्तों, समाचार_एजेंसी_ऑफ_इंडिया की साई_न्यूज में लिमटी_की_लालटेन के छह सौ बासठवें एपिसोड में एक बार फिर आपका स्वागत है। सिवनी मध्य_प्रदेश में जबरदस्त बारिश हो रही है, झमाझम बारिश हो रही है। इसके साथ ही सिवनी में आ, बिजली भी बहुत ज़बरदस्त तरीके से कौंध रही है। हम यहाँ पर श्रावण मास के पहले सोमवार को बैनगंगा नदी के लखनवाड़ा पुल के पास खड़े हुए हैं। पानी अभी हम आपको दिखाएंगे। पुल के पुराने पुल के ऊपर से पानी बह रहा है और पुराने पुल अगर आप पीछे देखेंगे तो यहाँ पर लोग देखने के लिए आते ही जा रहे हैं। पुलिस की कोई व्यवस्था यहाँ पर नहीं है। अगर यहाँ कोई दुर्घटना कारित हो जाए, हर साल ये देखा करते थे यहाँ पर के बेरियर लगे होते थे, पर पहली बार ऐसा हो रहा है पिछले चार पाँच सालों से कि यहाँ पर बेरियर पुलिस के यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहे हैं, बेरीकेट्स दिखाई नहीं दे रहे हैं। जिसको जहाँ तक मन आ रहा है वहाँ तक जा रहा है। बारिश पे सेल्फी ली जा रही है, सेल्फी का ज़माना है। पर ऐसी स्थिति में अगर कोई दुर्घटना कारित होती है तो उससे इनकार नहीं किया जा सकता है। जिलाधिकारी संस्कृति जैन, जिला पुलिस अधीक्षक सुनील कुमार, सभी से अपील है, अपेक्षा है, गुजारिश है, रिक्वेस्ट है कि यहाँ लखनवाड़ा थाना यहाँ से बमुश्किल आ, आधा से आधा किलोमीटर भी नहीं है। यहाँ से पुल पार करते ही लखनवाड़ा थाना आ जाता है। अब हम आपको यहाँ से थोड़ा सा आगे लेकर चलते हैं। देखिए यहाँ पर हम आपको दिखाते हैं, आ, लोगों का हुजूम आपको हमारे पीछे दिखाई दे रहा होगा और उस हुजूम के साथ ही आपको आगे हम यहाँ दिखा रहे हैं आ, लोग पानी के अंदर यहाँ आप देख सकते हैं। अगर आप देखेंगे तो देखिए पानी के अंदर लोग यहाँ सेल्फी लेते हुए आपको दिखाई दे रहे होंगे। हम आपको ऊपर लेकर चलते हैं, ऊपर से हम आपको दिखाते हैं। लोग बारिश का आनंद तो ले रहे हैं, पर इस बारिश में कहीं ना कहीं आ, खतरा भी छिपा हुआ है। हम आपको अब ऊपर लेकर चलते हैं।
किस कदर बहती हुई दिख रही है पुण्य सलीला, आप देख सकते हैं पानी कितना ज़्यादा यहाँ पर दिखाई दे रहा है। सिवनी से महज सात किलोमीटर दूर का ये नज़ारा, <coughs> माफ़ कीजिएगा, बैनगंगा का लखनवाड़ा तट। सामने आपको दिखाई दे रहे होंगे मंदिर, मंदिर के घाट पूरी तरह डूबे हुए हैं। माँ बैनगंगा की प्रतिमा भी यहाँ डूबी हुई दिखाई दे रही होगी। ये नज़ारा है, भयावह नज़ारा इसे कहा जा सकता है। चारों तरफ पानी ही पानी नजर आ रहा है।
अभी हमने आपको नीचे से नज़ारा दिखाया था, अब हम आपको ऊपर लेकर आए हैं पुल के ऊपर। ये नया पुल बना हुआ है, नया पुल भी पूरी तरह जर्जर ही हो चुका है और बैनगंगा नदी का प्रवाह है। अगर आप यहाँ से देखेंगे, इधर से लेकर ये आ, हमारे पीछे मंदिर भी लगभग आधे डूबे हुए दिख रहे हैं और मंदिरों के डूबने के साथ में ये जो बीच में आपको दिख रहा है, यहाँ पर बैनगंगा, माता बैनगंगा की प्रतिमा यहाँ थी, जो प्रतिमा भी पूरी तरह डूबी आपको नजर आ रही होगी। और उस तरफ अगर आप उस तरफ देखें, एक बिजली का खंबा, बिजली का खंबा देखिए वहां पर नीचे टूट कर गिरा हुआ आपको नजर आ रहा होगा, पूरी तरह झुक चुका है। कहीं पुलिस की कोई व्यवस्था नहीं है। पुण्य सलीला बैनगंगा पूरी तरह अगर आप देखेंगे तो उफान पर है। रौद्र रूप बैनगंगा का यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा। हमारे पीछे अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर बैनगंगा का पूरा पूरी तरह रौद्र रूप इस तरफ आपको दिखाई दे रहा होगा। और अगर हम इस तरफ आपको लेकर चलते हैं तो दूसरी तरफ भी जर्जर हो चुका है ये पुल। और इस तरफ हम आपको लेकर आते हैं जहां से ये भीमगढ़ की ओर जाता है। यहाँ भी अगर आप देखेंगे तो वो उस तरफ से, उस किनारे से आ, अंग्रेजों के ज़माने का बना हुआ आ, रेलवे का पुल आपको दिखाई दे रहा होगा। रेलवे पुल नया वाला भी है और कितना ज़्यादा पानी यहाँ पर बहता हुआ, और यहाँ ट्रक जब भी निकलते हैं तो पुल थरथराता हुआ महसूस होता है। आवागमन बना हुआ है और लोग पुल के ऊपर यहाँ पर नजर आ रहे हैं। अब हम आपको इसके बाद उस तरफ लखनवाड़ा वाले सिरे की ओर ले चलते हैं। दूसरा सिरा ये छिंदवाड़ा रोड वाला सिरा है। लखनवाड़ा थाना यहाँ से बहुत करीब है। पुलिस की व्यवस्था कहीं भी आपको दिख नहीं रही होगी। ट्रांसफार्मर भी आप देख सकते हैं, ट्रांसफार्मर नीचे गिरा हुआ है, खंबा भी तिरछा होकर गिरा हुआ है। पानी बहुत ज़्यादा, लगभग तीन चार दिनों से ज़बरदस्त तरीके से यहाँ पर पानी गिर रहा है और पुलिस की कोई यहाँ पर व्यवस्था नज़र नहीं आ रही। एक हेड कांस्टेबल यहाँ से चले आ रहे हैं, उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि यहाँ पर पुलिस की व्यवस्था, दोनों तरफ जो बेरीकेट्स लगने चाहिए वो बेरीकेट्स दोनों तरफ क्यों नहीं यहाँ पर लगे हुए हैं। लोग आनंद ले रहे हैं बारिश का, बारिश हो रही है और यहाँ बेरीकेट्स उस तरफ बैरिकेड नहीं लगे हुए हैं, नहीं, एक भी बैरिकेड उस तरफ नहीं है, बैरिकेड उस तरफ नहीं है। ये अब यहाँ से पुलिस दिखाई दे रही। शाम का समय, शाम होती जा रही है और यहाँ अगर हमारे पीछे देखेंगे तो चारों तरफ जहाँ तक आपकी नज़र जाएगी चारों तरफ पानी ही पानी आपको नज़र आ रहा होगा। भीमगढ़ जो एशिया का सबसे बड़ा मिट्टी का बांध, सिवनी की एक उपलब्धि है, मध्य_प्रदेश और हिंदुस्तान की इसे उपलब्धि मानी जा सकती है कि हिंदुस्तान पूरे विश्व का एक सबसे बड़ा एशिया का मिट्टी का बांध, माफ कीजिएगा पानी थोड़ा सा आ रहा है, पानी का वेग थोड़ा तेज हो रहा है, इसलिए छतरी लगाना कुछ ज़रूरी महसूस हो रहा है। और हम आपको लगातार बता रहे हैं। देखिए यहाँ पर पीछे बहुत लोग आपको यहाँ पर reel बनाते हुए, सोशल मीडिया का ज़माना है, सोशल मीडिया का जादू किस तरह सर चढ़कर बोल रहा है, ये आपको यहाँ दिख रहा होगा कि सारे लोग यहाँ पर reel बनाते हुए दिख रहे हैं। और reel बनाने के लिए पानी के बहुत करीब, हमने आपको उस तरफ दिखाया, पानी के बहुत करीब लोग जाने से गुरेज नहीं कर रहे हैं, पानी के बहुत करीब जा रहे हैं। और पुलिस उस किनारे से अगर आप देखेंगे, वहाँ से लेकर अगर आप इस तरफ आएंगे धीरे धीरे, वहाँ से इस तरफ दिखाते हुए लाएंगे धीरे धीरे, तो आपको कहीं पुलिस दिखाई नहीं देगी। लखनवाड़ा थाना यहाँ से बमुश्किल पच्चीस तीस कदम या चालीस कदम दूरी पर है, पर यहाँ अभी तक पुलिस की कोई व्यवस्था कहीं आपको नज़र नहीं आ रही होगी। पिछले साल भी ये स्थिति यहाँ पर बनी थी, अभी भी आप देख सकते हैं यहाँ पर लोग हुजूम लगा हुआ है। शाम के समय ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे शाम चार साढ़े चार बजे इस तरीके का नज़ारा दिख रहा है, मानो रात हो गई हो। और ये देखिए यहाँ पर जाम लग गया है, पुल के ऊपर इतने लोग हैं कि ये कहना बड़ा मुश्किल है कि आ, लोग आ रहे हैं और जा रहे हैं। और ये कहना वाकई बहुत, ये देखिए बस में भी लोग reel बनाते हुए दिख रहे हैं, कहना बड़ा मुश्किल है कि यहाँ यातायात को आ, थामने के लिए यातायात पुलिस और या और कोई व्यवस्था, लखनवाड़ा पुलिस या प्रशासन की ओर से कोई व्यवस्था हो। जिलाधिकारी संस्कृति जैन, अभी उन्हें आए बहुत ज़्यादा समय नहीं हुआ, उन्हें समझना पड़ेगा कि सिवनी जिले की भौगोलिक स्थिति क्या है, यहाँ की ज़रूरतें क्या हैं। लखनवाड़ा के थाना प्रभारी आखिर यहाँ पर बैरिकेटिंग करने से या यहाँ पर बैरियर लगाने से, पुराना पुल है, यातायात इस पर कम ही होता है, पर अभी भी यहाँ से लोग आते जाते हैं। और आपको हमारे पीछे दिख रहा होगा बारिश का पानी, अगर आप दूर दूर तक देखते हैं वहाँ दूर तक भी आपको बारिश का पानी नज़र आ रहा होगा। चारों तरफ बारिश का ज़बरदस्त बारिश का पानी और वाहन चले आ रहे हैं, वाहनों की आवाज़ें भी आपको सुनाई दे रही होंगी। एक बत्ती वाली गाड़ी आती हुई दिख रही है कि देखना होगा ये इस बत्ती में एस डी एम की का वाहन है या आ, किस आ, पुलिस का वाहन है, ये कहना थोड़ा सा मुश्किल है। उसके सामने कुछ नहीं, एम पी बीस, एम पी ट्वेंटी और बत्ती इसमें जलती हुई दिखाई दे रही है। कोई अधिकारी इसमें बैठा हुआ नजर नहीं आ रहा, पर बत्ती जल रही है। एक पूरी गाड़ी खाली नजर आ रही है। एम पी अट्ठाईस डी बयालीस बयासी, इसमें कोई अधिकारी बैठा नहीं है, कोई सज्जन ड्राइवर के अलावा कोई और नहीं है, पर बत्ती बाकायदा जल रही है। ये आलम है हमारे सिवनी में बारिश का। और जो बारिश का पूर्वानुमान है उसके हिसाब से सोमवार, आज श्रावण का पहला सोमवार है, और दूसरे मंगलवार को भी, दूसरे दिन भी बारिश तेज होने की संभावना है।
कम से कम यहाँ पुलिस की व्यवस्था, पुलिस नहीं है तो नगर सैनिक की व्यवस्था यहाँ पर की जा सकती है, की जानी चाहिए। एक बार फिर हम आपको उस वाले किनारे तक पर ले चलते हैं। बीच में तो चूंकि भीड़ इतनी ज़्यादा है, यातायात वेग इतना ज़्यादा है, लोग इत, इस कदर यहाँ पर हैं कि कहना या वहाँ पर खबर बनाना थोड़ा सा मुश्किल प्रतीत हो रहा है। फिर भी हम आपको उस वाले किनारे पर ले चलते हैं, दूसरे किनारे पर चलते हैं। बारिश अगर आप यहाँ से इस किनारे से उस किनारे में देखें, पानी का वेग आपको समझ में आएगा कि पानी का वेग कितना ज़बरदस्त है, कितनी जल राशि यहाँ पर पुण्य सलीला बैनगंगा में है। बैनगंगा के सारे घाट यहाँ डूबे हुए नजर आ रहे हैं, मंदिर भी आधे से ज़्यादा डूबे हुए हैं। पुण्य सलीला बैनगंगा की जो प्रतिमा बीचों बीच थी वो भी पूरी तरह डूबी हुई है और ऐसा प्रतीत हो रहा है जल प्लावन की स्थिति यहाँ नजर आ रही। खंबा भी यहाँ गिरा हुआ है। आप यहीं रहते हैं?
हाँ, यहीं पर रहते हैं, लखनऊ वाड़ा में रहते हैं।
कहाँ? लखनवाड़ा में। क्या शुभ नाम आपका?
नेहाल सराठे।
सराठे जी, ये जो खंबा गिरा हुआ है, ये खंबा कब गिरा?
जी। ये तीन दिन हो गए सर, कब से गिरा है, तीन दिन,
और
बहुत तकलीफ है गांव में लाइट, बहुत तकलीफ है, तीन दिन से लाइट नहीं आई और ट्रांसफार्मर भी गिर गया है और खंभा भी गिर
बहुत दिक्कत।
ट्रांसफार्मर भी गिर गया है, इसकी शिकायत हुई है?
गया इसकी वजह से। हाँ जी, इसकी शिकायत हो गई है, इसकी वजह से अभी लाइट का काम चल रहा है शायद।
कहाँ शिकायत की है आप?
ये अपने जो सब सब फिटर जो जहाँ से बिजली सप्लाई होती है वहाँ पे।
और यहाँ पुलिस की कोई व्यवस्था आपको दिख रही है?
हाँ, पुलिस की व्यवस्था है,
उस तरफ तो कहीं बैरिकेड दिख नहीं रहा है, दिख रहा
नहीं, वो
अभी लगा हुआ है।
है आपको?
दिख रहा है, वो सब है, मगर क्या है, बैरिकेड है ना उधर।
कहाँ बैरिकेड दिखाइए आप, दिखाइए। कार अंदर तक आ रही है, इसका मतलब बैरिकेड नहीं है।
नहीं नहीं, वो सब सुविधा,
बैरिकेड वहां पर अगर होता तो कार अंदर आती क्या?
नहीं नहीं, सुविधा है, वो क्या है, सब देखने देखने के लिए सब लोग इधर ही आ गए हैं सामने।
सुविधा नहीं, देखने का तो ठीक है, लोग यहाँ अंदर तक आ रहे हैं और पुलिस की कोई व्यवस्था नहीं है। आपका कहना यह है कि बैरिकेड लगा, पर बैरिकेड लगा है तो कार अंदर कैसे आ जाएगी? एक बार फिर हम आपको दिखाते हैं किस तरह यहाँ पर बारिश का आप नज़ारा देखिए, बारिश किस कदर यहाँ हो रही है। और आ, हमारे पीछे लगातार वाहन, थाना प्रभारी लखनवाड़ा भी यहाँ से उनका वाहन गुजरा, पर आ, आ, शायद उसमें वो है नहीं। कोई भी यहाँ पर पुलिस की मुकम्मल व्यवस्था नहीं नजर आ रही है। समाचार_एजेंसी_ऑफ_इंडिया की साई_न्यूज में लिमटी_की_लालटेन के छह सौ बासठवें एपिसोड में फिलहाल इतना ही। अगर आपको समाचार_एजेंसी_ऑफ_इंडिया की साई_न्यूज में लिमटी_की_लालटेन इन खबरें पसंद आ रही हो तो आप इन्हें लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा। लिमटी_की_लालटेन का छह सौ तिरसठवां एपिसोड लेकर एक बार फिर हम हाजिर होंगे। फिलहाल आप देखते रहिए, हमारे साथ देख रहे हैं कितना ज़बरदस्त पानी यहाँ नज़र आ रहा है। हमारे पीछे अगर आप पानी देखेंगे तो ज़बरदस्त पानी आपको यहाँ पर नज़र आएगा। हमारे ठीक पीछे जो पानी नज़र आ रहा होगा आपको। फिलहाल आपसे इजाज़त लेना चाहेंगे, हम फिर हाजिर होंगे अखिलेश दुबे के साथ लिमटी_की_लालटेन का छह सौ तिरसठवां एपिसोड लेकर बहुत जल्द हाजिर होंगे। फिलहाल आपसे इजाज़त लेना चाहेंगे। जय हिंद।